इस टॉपिक विचार आप से साजा करेंगे कि जब हम टीचर से इन्नोवेशन की उमीद करते हैं, जब हम टीचर के इन्नोवेटिव होनी की बात करते हैं तब हमें एक सिक्षक से क्या अपेक्षा या क्या चाहिए होता है मैं अपनी बात फॉर्मली शुरू करें, इससे पहले कुछ सक्सेस स्टोरीज आपके साथ शेयर करूगा तो मेरे कुछ विद्यार्थियों की हैं या फिर उन टीचर्स की हैं जो देश में फिमिन कोनों पर अपने अपने प्रयासों से अपने अपने विद्यालियों में नवाचार कर रहे हैं यह पिक्चर एक नवाचारी सक्षक ने मुझे भेजी कि वो कैसे अपनी कक्षा में अपने सेल्फ मेड प्रोजेक्टर का इस्तेमाल करके बच्चों के सरीर के अंगों की क्रियाविदी समझाने के लिए उसको बच्चों की बॉड़ी पर प्रोजेक्ट करता है इस सिक्षक का नाम प्रदीप तुमार है और यह उत्तर प्रदेश के सजाहपुर जिले में पढ़ाते हैं एक उच्च प्रात्मिक विद्याले के सिक्षक हैं और इन्होंने केवल अपने प्रयाशों से अपने विद्याले में एक ऐसी विज्ञान की प्रियोग साला स्थापित की है जहाँ यह सेल्फ में कूल सेल्फ मेंड अपरेटर्स और जो भी कवार जिसे हम कहते हैं वो जो मिलता है उसके प्रयोग से विज्ञान के नए नए आयामों को स्थापित करते रहते हैं उनको प्रसुत करते रहते हैं उनको बहुत राश्टी है और राजस्तर को पुरुस्टार भी मिले हैं और बहुत सारे स्कूल्स अपने टीचर्स को बहुत सारे डायेट्स अपने टीचर्स को इनके स्कूल को विजिट कराने ले जाते हैं कि आप चलिए और देखिए कि किस प और कहानी स्कूल बैंक की है, स्कूल बैंक फिर एक नवाचारी प्रियोग है जो फिर उतर प्रदेश में बरेली जिले में पाथमिक सिक्षक सौरव शुकला है, भोज प्रियोग को कर रहे हैं, और ये प्रियोग इतना सफ़ाल और इतना पॉपलर हुआ है, या इस देश के च सौरव ने अपने इस प्रियोग में विद्याले में विद्याले में आवश्यकता जिन चीज़ों की होती है, पैंसिल है, रबर है, पैं है, कटर है, स्केल है, इन सब की एक छोटी सी बैंक स्थापित की है, उस बैंक का संचालन इनकी विद्याले के विद्यार्थी करते हैं और वे ही इस बैंक का संचालन करते हैं, अच्छा नवाचारी प्रियोग है, तो ये भी एक अच्छा उधारण है, ऐसा ही एक और उधारण, ये एक और इनने प्रियोग किया है, कि कार्टून के माध्यम से इस पैंडमिक पीरिड में अपने बच्चों की पढ़ाई लिखाई जारी रखने का ये प्रियास करते हैं, मैं कार्टून प्ले कर रहा हूं और आप इसको देखिए और फिर हम इस पर चर्चा करें गुड मॉनिंग क्लास, कैसे हो आप सब, मैंने कल गरनित में पहाड़े याद करने को दिये थे तो आप में से सबसे पहले कौन सुनाने आएगा? सर, मैं सुनाओंगा अच्छा, ठीक है, चलो, यहाँ आजाओ हाँ तो बेटा, क्या नाम है तुमारा? नमस्ते सर, मेरा नाम समीर है बेटा, ऐसे नहीं करते, सीधे घड़े ओकर जबाब देते हैं ओके, सौरी सेर, मैं आगे से ध्यान रखोंगा शाबाश, बेटा अच्छा, चलो, यह बताओ, तुम्हें पहाड़े कहां तक याद है? पहाड़े पहाड़े तो सर, बीस तक याद है, शायद मुझे अरे वाँ समीर, यह तो बहुत ही अच्छी बात है थेंक यू सेर, मैं आपको सुना भी सकता हूँ अच्छा, चलो, अठारा का बाणा सुना कर दिखाओ जरा अरे वाँ समीर, तुमने तो बहुत ही अच्छा सुना याद अब उनिस का भी सुना के दिखाओ जरा अरे वाँ समीर, तुमने के बीट तक के पहाड़े पके पके याद कर लिए मैं चाहता हूँ कि तुम इसे कॉपी पर भी लिखकर दिखाओ दिखाओगे हाँ सेर, मैं आपको इसे कॉपी पर भी लिखके दिखाओँगा और आपसे चेक भी करा लोगा शाबास समीर, अब तुम जाकर अपने सीट पर बैठ चाओ थेंक यू सेर प्यारे बच्चों आपने दिखा समीर ने 19 का और 18 का पहाडा कितने अच्छे से सुना या पहले समीर को भी ये पहाड़े याद नहीं थे लिकिन उसने रोज एक पहाड़ा याद किया और 20 तक के पहाड़े अच्छे से याद करकर सुना दिये एक बार सभी बच्चे समीर के लिए जोर से तालिया बजाईए अरे बस बस अब एक काम करो सभी बच्चे अपनी अपनी कोपिया निकालो और 20 तक के पहाड़े लिखकर मुझे दिखाऊ चीक है बच्चो तो ये एक वीडियो थ अपने विद्यारण की मदद के लिए जब कोई विद्यार्थी इस तरह से प्रियोग करता है तो ये प्रियोग क्या नवाचार नहीं होते एक और प्रियोग की मैं उधारण लेता हूं अब बरेली का ही उधारण है वहाएक अध्यापिका ने हैंगिंग बुक्स का प्रियोग किया और उसने आर्ट और क्राफ्ट की जो कला होती है उसकी साहता से गणित के एक से लेकर बावन तंग के अंक लेकर के और अंग्रेजी के अलफावेट ए से जेट कर लेकर के उनके बड़े-बड़े कटाउट्स बनाए और उनको पूरी कक्षा में तीन-तीन के की करम में इस प्रकार से फ्लैश कार बना करके नटका दिया अब यह सामग्री उसकी छोटी कक्षा में प्रतेक समय विद्यारतियों के समग्ष रहती है विद्यारतिया की नजर आते जाते हिंदी की अक्षनों, अंग्रेजी की अक्षनों और गितियों पर पड़ती है और बच्चे प्रते दिन उनको देख देख कर भी उसको आदम साथ करते रहें तो चाहे पदीब हो, सौरब हो, सुमन हो या कोई और ये सब आप में से ही निकले लोग हैं ये सब आपके जैसे ही वीड के विद्यारती रहे हैं ये सब आपकी तरह ही अपने विद्यालेओं में सिक्षन कर रहे हैं मेरे पास बहुत सारी कहानिया हैं लेकिन सारी कहानिया यहां लेना ठीक नहीं है। आप इन कहानियों को जरा ध्यान से देखिए और फिर यह सोचिए कि नवाचार क्या होता है। आज हम इसी पर चर्चा करेंगे तो what to mean by innovation यह नवाचार होता क्या है। अगर नवाचार के साथिक अर्थों की हम बात करें इन्नोवेशन सब्ट लेटिन भाषा के सब्ट नोवस से उत्पन हुआ जिसका अर्थ है नया नोवाइस जिसमें कुछ नया वन हो नॉबैल्टी रिनोवेशन्स यह हम किसी में कुछ नया सुधार कर सकें। अगर धिक्ष नरीय व एड्यकेशन इनोवेशन को दिound करती है अज ज़ प्रमोशन आफ नू आइडिया जैंक्तुर्स तो फंड ही gjort sarà ज्ट अंड इसको श्र। इसको हम लोग innovation कहते हैं. Innovation के definition ने किसके कौन की है जो कहते है turning an idea into solution that adds value from a customer's perspective. Customer यहां हम अपने विद्यार्थियों को दे सकते हैं, ले सकते हैं, तो अपने विद्यार्थियों को ध्यान में रखते हुए, यदि हम किसी विचार को किसी समाधान में बदलते, जिससे हमारे विद्यार्थियों को कुछ नया मूल मिले, कुछ नही अच्छी चीज मिले, तो उसे हम innovation कह सकते हैं. ऐसे ही Paul Sloan की definition है, that creativity is thinking something new and innovation is implementation of something new. There are two terms creativity and innovation and Paul Sloan very effectively differentiated these two terms. that when a person is thinking to do something new, that is creativity, but when you make that new thing and implement it, that is called innovation. Very good Sital Deshpande, she is also sharing that she is also using this hanging technique in her classroom. I have already told you, many teachers are doing across the country, so innovation is not something which you cannot do or any other cannot. हम जब innovation की बात करते हैं, तो innovation हमें अपनी कक्षा, अपने विद्यार्थी, अपने विद्याले, अपनी भाशा, अपनी इस्थानिये परंपरा, अपनी इस्थानिये सुविधाये, अपने पास उपलब्द संसाधन, इन सब को ध्यान में रखकर, जब हम उपने विद्यार्थियों के लिए कुछ value addition करते हैं, तो बास्तव में हमारे लिए, वह innovation होती है, और जब हम teacher-region innovator की बात करते हैं, तो इसकी पहली शर्थ है कि teacher एक innovator तब हो सकता है, जब उसे freedom to innovate हो, और आपको कुछ नया करने की स्वतंतरता हो, यदि आपको आपके विद्याले में कुछ नया करने की स्वतंतरता नहीं है, कुछ नया सोचने की स्वतंतरता नहीं है, तो इन नया प्रियोग करने की स्वत की उचित विधियों का निर्मार करें उचित विधियों की खोज करें तब वो इन्नोवेटर हो सकता है then design activities as per need and capacity of learners एक अच्छा feature एक इन्नोवेटर कर हो सकता है जब वो अपने विधियार्थियों अपने सिक्षार्थियों की आवश्यक्ता और छमता दोनों को ध्यान में रखकर कुछ क्रिया कलाग बनाए आप बहुत नई चीज़ें बना सकते हैं लेकिन यदि आपकी बनाई हुई वस्तों आपके विधियार्थियों के काम नहीं आ रही तो फिर आपका innovation आपके लिए है आपकी विधियार्थियों के लिए नहीं है इसी प्रकार एक अच्छा टीचर जो एक innovator होता है वो समाज के प्रति समुदाय के प्रति अपनी चिंताओं की अपनी concerns की केर करता है तो एक अच्छा टीचर जो एक अच्छा innovator है उसे freedom होनी चाहिए innovation की वो communication के appropriate methods device कर सके इसकी सुतंतरता उसको होनी चाहिए वो विद्ध्यार्थियों की आवशक्ता और छमता के अनुरूप क्रिया कलापों की समरचना कर सके design कर सके और समुदाय की जो चिंताएं हैं उनको भी ध्यान में रख कर के दिव आगे बढ़ता है तो वो टीचर एक innovative teacher हम कह सकते हैं पर इसक सौन क्या हो सकता है यह प्रश्म बहुत लम्बे समय से नुप्तरीक तो नहीं कहूंगा बहुत लंय समय से इसकी चर्चा होती है कि हम innovation को किस किस चीज को समाहित करते हैं ऑजक्रताया at मैंने किताबों में पढ़ा है कि 1997 में नेशनल काउंसल पर एजुकेशनल रिसर्च एंड ट्रेनिंग एंसी आर्टी में एक वर्क्शॉप हुई कि और उस वर्क्शॉप में कि इन्नोवेशन में क्या-क्या आ सकता है इस पर चर्चा की गई यह सभी मैंने वहीं से लिए हैं उस वर्क्शॉप की रिपोर्ट से और उन्होंने कहा कि तंत्र या परिवेश में कुछ नया जो हो वह इन्नोवेशन है जो अल्रेड़ी एक्जिस्ट करता है जो अभी उपलग्द है जो आप प्रियोग कर रहे हैं यह उससे कुछ बहतर बना सके उसमें कुछ सुधार कर सके तो वह इन्नोवेशन है इन्नोवेशन दैन लिपरेट और प्लांड एफर्ट है इन्नोवेशन अपने आत नहीं होते अकस्मा करने पदाए है आपको नोजैं करना पड़ता है योजनगा बनानी पड़ती है और उसके बाद आप इनोवेशन करते हैं जो स्थानिय तंट्र है और स्थानिय आवश्रक्ताइं हैं उनके साथ अपके इन्नोबेशन का स्थानिय तरफ नहीं हो रहा है। आपके विद्यार्थियों की भाषा में उनके अफेक्षाओं के अनुरूप जो उधारण उनके चारों तरफ उपलब्ध है परिवेश में उन उधारणों को लेकर आप उन्निवेशन्स नहीं कर रहे हैं तो आप इन्नोवेशन्स सायद कर लेंगे बढ़ आपके विद्यार् के लिए तो यदि आपके इन्नोवेशन्स आपके विद्यार्थियों के व्यवहार में कोई परिवर्तन ला सकते हैं यदि उनके व्यवहार में परिवर्तन लाने का एक अच्छा उपकरण है तो हम कहेंगे कि वह इन्नोवेशन्स है और इन्नोवेशन्स चुडबी कंडियो बच्चे जो नहीं जानते, उसको बच्चे जान ले, जो उनके लिए उसको आप फैमिलियर बना दे, यदि ऐसा कोई conducive environment आपके innovation से create हो सकता है, तो वो innovation है, innovation की प्रकृती सकारात्मक होनी चाहिए, एक अच्छा innovation बही माना जाता है, जो प्रकृती में सकारात्मक हो, लोगों के जीवन में, बच्चों के जीवन में, आपके सिक्षा प्रणाली में सुधार लाए, सकारात्मक्ता लाए, तब वह innovation होता है, तो मैं बात कर रहा था कि innovation सक प्रकारत्नक होना चाहिए और इन्नोवेशन ऐसा होना चाहिए जो आपके तंत्र में आपकी परिस्थती में आपकी बवस्था में सुधार ला सके तो उसे हम इन्नोवेशन कहते हैं इन्नोवेशन कितले प्रकार के होते हैं इसके बाद यह प्रशन उटका है what are the types of innovation तो चार प्रकार के इन्नोवेशन की बात की गई है आप जरा जो उदाहरण मैंने आपको शुरुआत में दिये उनको ध्यान में रखिएगा और कोशिश करिएगा कि उन उदाहरणों को हम कहा हम प्लेस कर सकते हैं प्रोडक्ट इन्नोवेशन, प्रोसेस इन्नोवेशन, प्रोसेस इन्नोवेशन, प्रोडाइम इन्नोवेशन और प्रोजीशनिंग इन्नोवेशन के चार प्रकारों की बात की जाती है और यह संचेक में हम जानने का प्रयास करते हैं कि इन चार प्रकार कि innovations से हमारा क्या तात करें है और हम किसको product innovation कहते हैं किसको process innovation कहते हैं किसको paradigm innovation कहते हैं और किसको positioning innovation कहते हैं प्रोड़क्ट इनोवेशन जैसा कि नाम से ही स्पस्ट है कि ऐसा इनोवेशन जो एक उत्पाद हो कि डेवलेप्मेंट आफ न्यू प्रोड़क्ट किसी नई चीज का निर्माण या किसी पुराने मॉडल को किसी नए मॉडल से रिप्लेस कर देना ये ओधि हम ऐसा कुछ करते हैं को नया प्रोड़क्ट बनाते हैं जो पहले से नहीं था या को पुराना मॉडल कि हैसे चीज कर दे से कार के मॉडल kok बदलते हैं तो दैट इस काल्ड प्रोड़क्ट इन्वेशन कोई नया प्रोड़क्ट दे देना रेप्लेसिंग दे ओल्ड मॉडल वाइन नू फर एक्जामपल एक बढ़ अच्छा इसका एक्जामपल है एन्सी आर्टी ने स्टूडेंट्स को मदद करने के लिए विज्ञान और गड़ में एजुकेशनल किट्स बनाए और उन एजुकेशनल किट्स का प्रियोग पूरे देश में बहुत सारे विद्यालियों में किया गया और किया जा रहा है तो वो एजुकेशनल किट्स एक नए तरह का प्रोड़ परण कुछ टीचर्स अपने विद्याले में एजुकेशनल मिटीरियल को डवलप करते हैं अपने विद्यार क्यों के लिए नहीं सिक्षन सामिकरी का विकास करते हैं जैसे मैंने उधानन दिया एक कार्टून मैंने आपको दिखाया कि बच्चों को गड़ित में पहाड़े द अर्थात हम किसी प्रक्तिरिया में कोई सुधार करें जैसे कोई नया delivery mechanism टेवलप करें कोई नया method डेवलुप करें जैसे शिक्षन हम में नई नई विधियां आती रहती हैं teaching learning में नई नई विधियां विक्सित होती रहती जो पुरानी विधियों को replace करती हैं उन विधियों की साहता से आप सिक्षण अधिगम करते हैं जैसे मैं प्रम्य अदूदारन लूग एक समय था हमके वह lecture method से पढ़ाते थे फिर उसमें एक process innovation आई कि यह दिव lecture के साथ थोड़ा demonstration एड़ कर देंगे तो विधियार्थियों को समझने में आसानी होगी तो lecture पर demonstration method आया जब वो आया तब वो एक innovation था उसके बाद laboratory method आया जब वो आया तब वो एक innovation था आज हम ICT के integration की बात करते है teaching learning में जब हमने वो integration traditional में शुरू किया तो वो एक innovation था तो किसी भी टेक्नीक किसी भी equipment किसी software में अगर हम कोई significant change लेकर आते हैं जिससे वो प्रक्रिया बदल जाए जिस प्रक्रिया में उस तक्नीक उस उपकरान या उस software का हम प्रयोग कर रहे है तो उसको हम process innovation कहते हैं जैसे micro teaching introduce हुई थी तब वो एक process innovation था क्यों से teaching learning की process बदली models of teaching आये teaching learning बदली program instruction packages बीच में develop हुए यह बहुत सारे popular examples है आपने आसपास भी देख सकते हैं मैं चाहता हूं कि आप भी थोड़ा सा अधियन करें और इस लिस्ट में और एड करें कि आपके साब से और इसमें क्या process innovations हो सकती हैं यह जैसे अभी web 2 tools हैं बहुत सारे tools हैं हम web conferencing यूज कर रहे हैं Facebook live यूज कर रहे हैं तमाम चीज़ें यूज कर रहे हैं कल को हम यह सारी चीज़ें अगर अपने classroom में add करतें कल को अगर यह सारी चीज़ें हैं अपने classroom transaction के साथ integrate करतें तो यह अभी एक process innovation ही कहलाएगा next innovation है paradigm innovation next process है paradigm innovation paradigm innovation का मतलब कि जब पूली परिस्थिती में आमूल चूल परिवर्तन हो जाए जब कोई सोचने की प्रक्रिया में thinking process में major shift हो जाए जैसे 2005 से पहले इस देश की कक्षाओं में जो सिक्षण अधिगम होता था जो teaching learning process थी वह बिहवरिजम पर बेस थी हम सारे principles को teaching methodology को बिहवरिज अप्रोच के साब से बनाते थे हम lesson planning बिहवरिजम के साब से करते थे हम classroom में interaction बिहवरिजम को ध्यान में रफ कर करते थे सड़नली 2005 में देश में national curriculum framework आया और उसने का कि नहीं बिहवरिजम शुट भी मूव टूर्स constructivism हमें विवहारबाद से रचनाबाद की और जाना चाहिए उसी के साब से हमारे टेक्स्ट बुक्स बदल गई हमारे teaching methods बदल गए हमारे lesson planning की तरीके बदल गए हमारे प्रक्रिया में एक बड़ा आमूल चूल परिवर्तन होता है तो वह paradigm innovation की श्रेड़ी में आता है जैसे मैंने अभी उदान दिया national curriculum framework 2005 के implementation के बाद paradigm shift आया या 2009 में आपको याद या continuous comprehensive evaluation CCE launch किया गया तो assessment system में that was paradigm shift कि हम traditional examination system से CCE की तरफ चले गए फिर हमने CCE को समाप्त कर दिया that again a paradigm shift अभी open book examination system पर debate हो रहा है कि let us move towards open book examination system so if we implemented it is a paradigm innovation right 10th class के बच्चों को आपको याद है एक समय में board exam optional किये गए थे वह paradigm innovation था अभी CVCS higher education में लागू हुआ choice based credit system it is a paradigm innovation online examination is a paradigm innovation तो जब चली आ रही प्रक्रिया में कोई पूर्ण रूपेंड बड़ा परिवर्तन हो जब बड़ा परिवर्तन होता है तो ऐसे परिवर्तन को हम paradigm innovation का नाम देते हैं और पोजीश्निंग इन्वेश्न इनौवैश्न का मतलब है कि हम किसी product को बनाए किसी और परपस के लिए लेकिन उसको इस्तेमाल किसी और परपस के लिए कर लें इससे हो प्रयोग होने लगे। के लिए यूज हो रहे थे लेकिन जैसे ही कोविड-19 पैंडमिक पीरिड आया हमने कॉन्फरेंसिंग टूल को फेस टू-फेस क्लास्रूम के साथ सिमुलेट करना शुरू किया और सिंक्रोन क्लास्रूम टीचिंग लर्निंग में जूम या उसके जैसे और भी बहुत सारे अप इस्तेमाल होने शुरू हो गए तो यह एजूकेशन के लिए बने नहीं थे बने किसके लिए थे ओफिशल मीटिंग के लिए कुछ और तरह की गैदरिंग के लिए बट भी स्टार्ट इस इसकाल्ट पोजीशनिंग इन्नोवेशन इन्नोवेशन कहीं और हुआ यूजन कहीं इक्राउन पर चलती है उसको हम लोग ब्लॉक्चेन कहते हैं ब्लॉक्चेन टेक्नलोजी ब्लॉक्चेन टेक्नलोजी बनी थी बिटकॉइन को मैनेज करने के लिए लेकिन एजुकेशन के लोग उने देखा कि ब्लॉक्चेन से हम सर्टिफिकेशन बैजेज और बहुत सारी तो आज दुनिया की बहुत सारी उनिवर्सिटी इस ब्लॉक्चेन का इस्तेमाल एजुकेशनल सिस्टम में करने लगे तो ब्लॉक्चेन बना तो था बिटकोईट मैनेज करने के लिए मैनेज करने लगा है एजुकेशन राइट इस अगेई अग एक्जाम्पल आफ पोजीश की बात की थी इनौबेशन कितने भी तरह से हो इनौबेशन के चार आयाम बतायगें ने अजह एक्षका extent that innovation is novel or new, either we change the fundamental redesign, कि आधार वो तरीके से ही हमने किसी चीज को बिल्कुल नया बना दिया है, that is one extent, या कोई चीज अल्रेडी अविलेबल थी, उसमें हमेंने कुछ जोड कर उसमें incremental improvement किया है, कुछ उसमें सुधारात्मक चीजें जोड दी है, so the first dimension of the innovation is, extend of newness, इसके दो dimension है, either fundamentally redesigned, हम पूरी तरह से उसको दुबारा नया बना दे, या उसमें कुछ नया जोड कर उसी को आगे बढ़ा दे, दोनों चीजे innovation के अंदर आती है, the second dimension is, has the new ever been done before, कि हम जो नया कर रहे हैं, कि अब वो कहीं और पहले हो चुका है, तो जहां हो चुका है, वहां के लिए innovation भले ना हो, जहां नहीं हुआ, वहां को लिए innovation होगा, मैं उधारण लेता हूँ फिर से जो मैंने सौरब का आपको दिखाया था, कार्टून, तो कार्टून का इस्तैमाल ऐसा नहीं है कि पहली बार हो रहा, कार्टून तो अजुकेशन पर इस्तैमाल हो रहे हैं, educational tool है, तो वह जाहाँ स्तेवाल हो रहे हैं वहाँ नया नहीं होगा लेकिन उत्तरप्रदेश के ग्रामीर छेत्र की प्राथमिक शालाओं में यह कोई अध्यापक इसका प्रियोग कर रहा है तो वहां के लिए वह एक नवाचार तो नवाचार या तो निर्मित होता है नव निर्मित होता है इन्वेंशन होती है आपने कोई चीज इन्वेंट की है या कोई चीज औरेड़ी एक जगा इन्वेंटेड है आप उसको दूसरी जगा रेप्लिकेट करते हैं रेप्लिकेट करने का मतलब उसको धोरात यहसे मैं को और दोरण फिर से लेता हूँ जो स्कूल बैंक का प्रियोग है जब सौरव ने स्कूल बैंक का Κशन WAS का इंवेंशन था जब देश के अन्य राज्यों के अन्य विद्यालेों ने अपने विद्यालेों में प्रियोग करना शुरू किया तो वह उसके इंवेंशन क तो इन्नोवेशन में दोनों चीज़े होती है, इन्वेंशन भी होता है और रेप्लिकेशन भी इसमें आता है, then there are four dimensions of innovation में, जो तीसरा dimension है, वो है is the school itself new, actually ये dimension ये कहता है कि कुछ innovations ऐसे होते हैं जो already existing schools में होते हैं, लेकिन यदि स्कूल पहली बार innovation कर रहा है, पहली बार innovation की तरफ जा रहा है, तो या तो इस स्कूल अपने system में कुछ नया create करता है, कुछ निर्मित करता है, या फिर कुछ already created है, उसको adopt करता है, तो third dimension, school point of view से है, कि either school will create something innovatively, for their kids, for their children, for their students, for their teachers, or it will adopt which has been something already been created somewhere, अगर कहीं कुछ create हो चुका है, तो उसको adopt करना, उसको adopt करना भी innovation कहलाता है, चौथा dimension है, वो initiated the new, कि या नवीनता या innovation किसने प्रारंब किया, किसने प्रारंब किया, दो तरह के लोग होते हैं, जो innovation प्रारंब करते हैं, the people at the working level, अर्था जैसे आप टीचर्स हैं, आप यदि अपने विध्याले में कोई innovation प्रारंब कर रहे हैं, आप यदि, यदि या कोई चिकिस्सक अपने अस्पताल में कोई innovation प्रारंब कर रहा है, कोई जहां जो विप्ति काम कर रहा है, यदि वही वो अपना innovation स्टार्ट करता है, so that is called type A kind of innovation, means people at the working level, whereas the people outside in the support role, ये भी हो सकता है कि एक विध्याले में जो शिक्षब पढ़ा रहे हैं, वो innovation ना कर रहे हो, बलकि कोई external agency आपके विध्याले के लिए, आपकी व्यवस्था के लिए कोई innovation करे, और फिर आपके लोग वस्विवशन को अड़ाप्ट करे, जैसे माम लीजिया, online examination पर कोई system develop होना है, तो या तो किसी विश्विध्याले में जो लोग education और examination system में काम कर रहे हैं, वो लोग online examination का कोई model, कोई prototype develop करे, तो वो type A type of innovation होगा, लेकिन अगर कोई external agency किसी विश्विध्याले की अवश्यक्ताओं को ध्यान में रखते हुए, उसके लिए एक online examination का portal या mechanism develop करती है, और फिर उस विश्विध्याले के लोग या उस विश्विध्याले के लोग उस बवस्ता के लोग उसको अंगीकार करते हैं, उसको स्विकार करते हैं, उसको adopt करते हैं, तो that is type 2, तो who initiate does this? तो that is either people at working level और people in the outside support road. Then comes the process of innovation. Process of innovation तो मतलब नवाचार कैसे काम करता है, इसकी प्रक्रिया क्या है, हम कैसे नवाचार करते हैं या नवाचार किस प्रकार होते हैं, इसको लेकर के कई सारे questions है, बहुत सारे questions हैं, लेकिन इस प्रक्रिया के कुछ चरण हैं, पहले हम उनकी संक्षेप में चरचा करते हैं फिर एक एक चरण पर विस्तार सर बात करेंगें. The first step is identifying the problem. The second step is to find out the causes, planning strategies and approaches for the solution. Then trying out or experimentation. Then evaluating the experiment. Then feedback and assessment of the achievement and limitations. Then planning or formatting the modified approach. Then adopting the modified approach. Then retry out. And then adopting the modified approach in a system. So, this is the nine reasons that some people have told us about 9-4 प्रक्रिया के बताए हैं. समस्या को पहचानना, उस समस्या के कारणों को ढूनना, और उसके लिए उपिप्त समाधान की योजना बनाना, जो समाधानों की योजना बनाई है, उसकर experiment करना, उस experiment के परिनामों का मुल्यांकन करना, उसका assessment करना, और यह देखना कि इससे हमें क्या लाव हो गया और इसकी क्या सीमाए हैं, उसके बाद उस पर फिर कोई अगर modify करना है, तो उसकी नियोजन करना, modification करना, modification को पुना क्यास करना, उनको adopt करके फिर retry out करना, और retry out करनी के बाद जो outcome आएगा, उसको पूरा system जब accept कर लेता है, that is called innovation. Let us talk about one by one. The first step in the process of innovation is identifying the problem. जब हम identifying the problem की बाद कर रहे हैं, समस्या की पहचान करना, तो हमें पहले सोचना होगा एक अध्यापक के नाते, कि हमें innovations की जरूरत क्यों है, why do we need innovation in our classroom? Then, if we need innovation to solve a problem, so whether this problem is new or unique, because if there is a problem, and there are already available solutions for the problem, then there is no need to reinvent the wheel. यदि एक समस्या है जिसके समाधान कहीं न कहीं उपलब्ध है, तो फिर आमें उस समस्या के समाधान के लिए फिर से प्रयास करने की जरूरत नहीं है, यदि वे समाधान हमारी समस्या को हमारे अनुरूप हमारी परिस्ति में ठीक से समाधान दे पाते हैं, then there is no need, but if the problem is new and unique, you have to identify the problem. Then जैसे मैंने कहा, is there no solution available? क्या कोई समाधान वह उपलब्ध है या नहीं? जो समाधान उपलब्ध हैं, क्या वे समाधान हमारी समस्या को सुल्धान में सक्षम नहीं है? Are they not able to resolve our problems? If these are the questions which we need to answer, and then we decide that okay, let us do some, innovation. Then we move to the second step. So what is the second step? To find out causes, planning strategies and approaches for the solution. So हमारी समस्या नहीं है, हमारी समस्या का कोई समाधान उपलब्ध नहीं है, जो समाधान उपलब्ध हैं, वे हमारी समस्या का ठीक प्रकार से समाधान नहीं कर पा रहे हैं, तब हम सोचते हैं, यह समस्या क्यों खड़ी हुई, इस समस्या के कारण क्या हैं? यदि इस समस्या को हमें डील करना है, if we need to deal with the problem, what could be the possible strategies, इसके लिए क्या समभावित युक्तियां रणनीतियां हो सकती हैं, we need to list down them, then उनने से कौन सी ऐसी अप्रोच है, जो इस प्रोब्लम को बहतर तरीके से डील कर सकती है, यह हमारा second step होता है, where we decide about the strategy and approach which we want to use for solution, and we plan that how we will go ahead. Third step होता है, trying out or experimentation. अगर हमने एक से जादा strategies डिसाइड ली हैं, और हमें लगता है कि यह सारी strategies हमारी समस्या का समाधान हो सकती हैं, तो हमें prioritize करना होता है, कि हम कौन सी strategy को पहले test करेंगे, सारी strategy को हम एक साथ भी test कर सकते हैं, और strategies को हम एक-एक करके भी test कर सकते हैं, तो should I try out the same strategy on whole group, कि एक ही strategy को लेकर के मैं पूरी कक्षा पर उसको try out करूँ, या मैंने तीन-चार strategies का chain किया है, तीन-चार UQ का chain किया है, मैं कक्षा को दो-तीन समूवों में बाढ़ कर, हर एक समूव पर एक-एक strategy को प्रियोग करूँ, तो यह मेरा chain है, मैं experiment कैसे करना चाहता हूँ, मैं parallel more than two strategies या more than one strategies को experiment करना चाहता हूँ, या मैं एक-एक करके, पहले एक strategy apply करके देखता हूँ, यदि काम करेगी तो ठीक है, नहीं तो फिर मैं second strategy की तरफ जाऊँगा, so that is called trying out phase और experimentation phase, जब आप यह experiment करते हैं, चाहे एक strategy को apply करें, या एक से ज़्यादा strategies को apply करें, फिर आप उसका मुल्यांकन करते हैं, कि आपके प्रियोग के परिणाम क्या है, उसके outcomes क्या है, उसके निश्पतिया क्या है, क्या उससे बाहर निकल कर आ रहा है, और जो बाहर निकल कर आया है, क्या वो मेरी समस्या का समाधान करने में सक्षम है, यदि है, तो क्या ये विद्यार्थियों के लिए सुरक्षित है, क्या मैं अपनी पूरी कक्षा में इसको प्रियोग कर सकता हूँ क्या मेरा समाधान मेरी पूरी समस्या का समाधान कर रहा है या मेरी समस्या के किसी एक भाग, किसी एक हिस्से का समाधान, हिस्से संभव है तो मुझे इसकी भी चिंता करनी होती है कि मैं जब अपने experiment के outcomes को evaluate कर रहा हूं तो मुझे अपनी कक्षा को ध्यान में रखना है अपने उदेश्यों को ध्यान में रखना है और फिर यह देखना है कि क्या इसमें कोई समस्या तो नहीं आ रही और यदि आ रही है तो फिर हमें जो feedback मिलता है उसमें हम ये देखने की कोशिश करते हैं कि क्या हमारा समधान सभी पर लागू होने योगे है नहीं ज़ि सभी पर लागू होने योगे है भी तो भी क्या मेरे विद्यारती समधान के साथ comfortable होंगे क्या वो आसानी से जब मैं उन पर ये समधान apply करूंगा तो वे इसको देख पाएंगे क्या यह cost effective समाधान है की नहीं क्योंकि अधि हम अपने गामिल छेत्रों की विद्यालियों की बात करें रूलर इरियाज में बात करें जहां पर resources काम है तो हमें cost effectiveness भी दियान में रखनी हो तो हो सकता एक समाधान बहुत अच्छा हो कोई internet पर या कोई technology टूल बहुत अच्छा उपलब हो लेकिन अपने विद्यार्थियों तक उसकी पहुंच बनाने के लिए मुझे खर्च जादा करना हो यह तो मुझे अधिक खर्च करना हो यह मेरे विद्यार्थियों को अधिक खर्च करना हो तो वह अच्छा समाधान होने के बाबजूद मैं प्रियोग नहीं कर पाऊंगा ठीक है और जो समाधान मैंने सोचा है उसकी क्या possibilities है उसको इस्तेमाल करने की और उसमें कौन सी सीमाएं है उसमें क्या सीमाएं है उन सीमाओं को दूर करने की चिंता भी हमें करनी होती है तो कि अभी यह prototype अब हम देखते हैं कि हमने जो experiment किया था क्या उसमें को modification की जरूरत है क्या हमें अपने solution को customize करने की जरूरत है keeping in mind our learners differences मेरे विद्यार्थियों के जो भिनताएं हैं उनको ध्यान में रखते हुए क्या मुझे अपने solution को customize करने की जरूरत है अधा विद्यार्थी के अनुसार उसमें बदलाव लाने की जरूरत है या मेरा समाधान सभी विद्यार्थियों पर एक साथ लगू हो जाएगा क्या जो modified approach अभी मैंने इन्नोवेटर उसके बाद आप जो भी modify आपने modifications टे किये जो भी बदलाव आपने नदारित किये हैं आप उनको adopt करते हैं और आप कहते हैं let me use the modified solution कि मैं इस modified solution को प्रियोग करके देखता हूँ मेरे विद्यार्थियों को मुझे बताना है कि उनके उनसे मेरे क्या पेक्षा है जब मैं कोई modified approach इस्तेमाल करूंगा तो मेरे विद्यार्थियों को भी पता होना चाहिए कि why I am using that modified approach फिर इस strategy को implement करने के लिए कि इस solution को इस method को इस modified approach को implement करने के लिए मेरे क्या strategy होनी चाहिए कैसे मैं इसको एक विद्यार्थियों में लागू करूंगा कई वार अध्यापक कोई innovation करते हैं पहले वे कक्षा में करते हैं कक्षा के बाद वो उसको विद्यार्थियों लेकर जाते हैं विद्यार्थियों को किया उसकी कमिया देखी उसमें सुधार किये और जब उसने लगा कि मेरा प्रियोग अपकुल मिला करके अन्ने जगाओं पर लागू करने लायक है तब उसने अपने अने साथ में उससे चर्चा की कुछ और विद्याले के लोग उसके साथ जुड़े उन्हों ने अपने लागू हो सकता है तो उतरप्रदेश राज्य के बहुत सारे विद्यालियों ने उसको अडौक किया फिर उतर्प्रदेश के बहुत सारे विद्यालियों में चला गया तो इसका मतलब यह है कि modified approach हम कैसे अडौक करेंगे इसकी strategy की भी हमें चिंता करनी होती है और यदी हमें रीट्राई आट करने की जरूरत है तो क्या हमें रीट्राई करना है करना है तो किसे स्केल पर करना है क्या हम उनी स्टूडेंट्स पर रीट्राई करें जिन पर हमने पहले किया था या हम नए स्टूडेंट्स पर रीट्राई करें अगर उनी स्टुडेंट्स पर रीट्राई करेंगे तो क्या, वह और कोई carryover effect होगा क्या carry over effect का मतलGroup कि जब हां प्रियोग एक विद्यार्ति के उत्यों पर नहीं और उन्हीं विद्यार्ति के वीद्यार्ति करतेए और वारा प्रियोग करते प्राप्त या लागू किया जा सकता है तो यह थी इनोवेशन की प्रासेस जो एक नौ चरण थे और मैंने प्रयास किया कि नौ के नौ चरणों को आपको संक्षेप में स्पस्ट करूं जिससे कि आप यह जान पाएं कि एक टीचर कैसे इनोवेट करता है जहां इनोवेशन करना है उस इनोवेशन की विशरवस्तु क्या है उसका परिप्रेक्ष क्या है वो किस परिवेश में किस बातावरण में किस कॉंटेक्स में इनोवेट करना चाहता है और इसके प्रोसीजर्स क्या है इसकी प्रक्रियां क्या है but if a teacher wants to innovate he or she should continuously reflect on content context and procedures he or she should develop new strategies new technique and if possible somewhere then they produce new material जो चली आ रही व्यवस्था से अलग सोचने की और आगे बढ़कर उसमें कुछ नया जोडने की हिम्मत कर पाते हैं या इच्छा रख पाते हैं यदि हम परमपरागत सिक्षन अधिकम में आनंद आ रहा है और हमें लग रहा है कि हमारे विद्यार्थियों के सभी लक्षे उसमें पूरे हो रहे हैं तो फिर हम कभी इन्नोवेशन का नहीं सोचते हैं हम कभी नवाचार के बारे में नहीं सोचते हैं यहां पर मैं आपका धन रखें, घर के बड़ों का ध्यान रखें, और सांती पुर्यदेश में बनी रहें, इसी प्रार्थना के साथ मैं इस कक्षा को समाप्त करता हूं, आप सभी लोगों ने मुझे सुना, इसके लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्मेबार